दोस्तों बात करते हो यहाँ पे आपने Tesla का नाम यहाँ पे सुना होगा और आप लोग को ये भी पता होगा कि Tesla गाड़ी के जो सीईओ है यहाँ पे आपके Elon Musk, उनको यहाँ पे हमेशा ग्राइप रहते कि India में उन्हें एंट्री ढंग से मिलती नहीं है। वो ये चाहते हैं कि यहाँ पे जो रिस्ट्रिक्शन है, टैक्सेस है, वो थोड़े कम हो जाए, उसके बाद वो अपनी गाड़ी India के अंदर ले आए। लेकिन यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट ये चाहती है कि आप India में आके गाड़ी बनाइए और, और India में अगर आप गाड़ी यहाँ पे बनाएंगे तो आपको सब्सिडी वगैरह सब कुछ देखने को मिलेगी और आप एक अच्छे तरीके से India में प्रेजेंस करें। और यही सब के चक्कर में Tesla जो कंपनी वो India में नहीं आ पा रही है। लेकिन शायद हमें Tesla कंपनी के साथ India में कभी जरूरत ही देखने को नहीं मिले। मतलब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि India की खुद की ऐसी कंपनी जो यहाँ पे आपको made in India electric vehicle दे सकते हैं, वो भी वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी के साथ। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Tata Motors की। मतलब बिलीव नहीं करोगे, Tata Motors ने इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो रिवोल्यूशन क्रिएट किया पिछले कुछ सालों में, वो इतना बड़ा है कि जिसे शायद आप अभी तक यहाँ पे देख भी ना पाओ। आपको शायद 2030 तक इंतजार करना पड़े कि TATA ने ऐसी क्या चीज क्रिएट कर दी है और अपने समय से कैसे वो बहुत ही ज्यादा आगे के निकल गए हैं। मतलब एक छोटा सा एग्जांपल दूं आप लोगों को, टाटा नेक्सॉन की जो इलेक्ट्रिक व्हीकल गाड़ी आती है उसका मार्केट शेयर मार्केट में 90% है। मतलब जितनी भी कारें बिकती है ना, 90% सिर्फ TATA अपनी कारें बेच रहा है, बाकी के 10% में यहाँ पे आपकी एमजी और हुंडई जैसी कंपनी है। यहाँ तक कि आज के समय में जो काम दूसरी कार बनाने वाली कंपनीज नहीं कर पा रही, वो यहाँ पे TATA ने करके दिखा दिया। पीछे की कहानी क्या चल रही, सब कुछ बात करते वीडियो के अंदर। पसंद आए तो लाइक कर देना और हमारे देखा तो सब्सक्राइबर आप बढ़ा सकते हो। 6,75,000 का टारगेट है, जल्दी कंप्लीट करवा दो। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि आखिर Tata Motors ने यहाँ पे करा क्या। देखो Tata Motors सबसे पहले तो यहाँ पे अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी सबसे पहले लेके आ गई। मतलब कि आप एक बात देखिए कि India में यहाँ पे काफी सारी कंपनीज ऑपरेट करती। मारुति अभी तक अपनी कोई इलेक्ट्रिक गाड़ी नहीं ला पाई, वो अभी तक अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ तक कि हुंडई की कोना आती है, एमजी की ZS EV आती है गाड़ी, और कोई ज्यादा बड़ा मार्केट है नहीं। लेकिन इस मार्केट के अंदर उसने कूद के यहाँ पे अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी भी बना दी, प्लस प्लस चार्जिंग स्टेशंस को भी यहाँ पे सेटअप कर दिया। अब देखो इन सब की कहानी शुरू होती है तकरीबन 2017-2018 से। तब इनके पास एक प्रोजेक्ट आता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल फ्यूचर होने वाला है और किस तरीके से कम से कम समय में वो एक इलेक्ट्रिक गाड़ी क्रिएट कर सकते हैं। और उस जमाने में वो लोग ये डिसाइड करते हैं उनके पास जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग व्हीकल्स है जो पेट्रोल डीजल के ऊपर चलते हैं, उन्हीं को वो लेते हैं, उसके अंदर ही मॉडिफिकेशन करके एक इलेक्ट्रिक गाड़ी बनाने की कोशिश करते हैं। और इन सब के लिए वो यहाँ पे एक ऐसी गाड़ी चूज करना चाहते थे जो कि मजबूत हो, क्योंकि अगर इलेक्ट्रिक गाड़ी में एक्सीडेंट हुआ, बैटरी डैमेज हुई तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। और ये भी चाहते थे कि यहाँ पे इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से ट्राइड हो, टेस्टेड हो, यहाँ तक कि इसकी जो प्राइसिंग है वो भी ऐसी रखी जाए जिसे India के लोग एग्जैक्टली अफोर्ड कर सके। क्योंकि आप एक महंगी गाड़ी बना दोगे, Tesla जैसा खेल क्रिएट कर दो, एक बहुत ही ज्यादा महंगी गाड़ी बना दो, सस्ते के अंदर ले आओ। लेकिन यार ये चीज में प्रॉब्लम ये आ जाती कि आप एक महंगी गाड़ी यहाँ पे बना लोगे लेकिन उसे सस्ते के अंदर लाना ये टास्क था। उन्होंने यहाँ पे TATA की नेक्सॉन गाड़ी ली, उसका उन्होंने बैटरी पैक लगाया, नीचे की तरफ मोटर्स वगैरह को इंप्लीमेंट किया और उसी के अंदर मॉडिफिकेशन करके लॉन्च कर दी। देखा तो इनिशियल रिस्पॉन्स ठीक ठाक था, लेकिन अभी इस समय इतना बड़ा रिस्पॉन्स है कि मार्केट में कोई दूसरी कंपनियां टिक ही नहीं पा रही।
90% से ज्यादा मार्केट उस अकेली गाड़ी ने कैप्चर कर रखा है, क्योंकि प्राइसिंग उसकी सही है और लोग उसे सिटी ट्रेवल के लिए बहुत ज्यादा ले रहे हैं मेट्रो सिटीज के अंदर, और वो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर चलती है। यहां तक की बात की जाए तो खुद दूसरी एक इंडियन कंपनी महिंद्रा, जो कि खुद रीवा जैसी गाड़ी उसने सबसे पहले बनाई थी इलेक्ट्रिक में, वो भी यहाँ पे अपने कमाल नहीं दिखा पाई। यहाँ तक कि टाटा नेक्सॉन जैसी गाड़ी ने अभी अपना EV max वर्जन भी लॉन्च कर दिया, जिसकी रेंज उन्होंने 400 किलोमीटर के ऊपर क्लेम कर दी है। ये चीज यहाँ पे काफी अच्छी कि लोग ज्यादा रेंज मांग रहे थे, ज्यादा रेंज दो, लेकिन फिर भी जो गाड़ी की कीमत है वो ऐसी रखो जो लोग एक्सेप्ट कर सके। अभी भी 20 लाख रुपए के अंदर वो अपनी सारी इलेक्ट्रिक गाड़ियां ला रहे हैं और ये टाटा के लिए बहुत जबरदस्त है, क्योंकि अगर आपको नहीं पता तो मार्केट में जितनी भी कारें मिल रही हैं, चाहे हुंडई की कोना बात कर लें, एमजी की जेड एस ईवी देख ले, सब 20 लाख से ऊपर है। और तो सुनने में आ रहा है किया की जो EV6 आ रही है वो शायद 40-50 लाख से भी ऊपर हो, क्या पता। लेकिन हाँ, टाटा ने यहाँ पे एक सस्ती इलेक्ट्रिक गाड़ी क्रिएट कर दी जो कि रिलायबल इंडियन कंडीशन के हिसाब से और बेस्ट चीज इंडियन यूजर्स को देखने को मिले, मेड इन इंडिया, वो यहाँ पे क्रिएट कर दिया। लेकिन पूरी कहानी क्वेश्चन यहाँ पे नहीं रहता। गाड़ी तो यहाँ पे बना लेते हैं, लेकिन गाड़ी को चार्ज कैसे करेंगे? चलो घर पे लोग चार्जिंग स्टेशन लगा लेंगे, लेकिन इसके बाद यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट आता है कि यहाँ पे ये लोग अपने चार्जिंग स्टेशन को यहाँ पे सेटअप करते हैं। एक राज की बात बताऊं आप लोगों को, यहाँ पे टाटा ने अपनी गाड़ी बनाने के लिए टाटा का जो पूरा इकोसिस्टम होता है वो यूज कर, यानी कि चार्जिंग के लिए इन्होंने टाटा पावर की हेल्प ली, जो कि इंडिया में अलग अलग जाके चार्जिंग स्टेशन सेटअप कर सकता है। इस समय 1700 से ज्यादा चार्जिंग स्टेशन है, 200 शहरों को ये लोग कवर कर रहे हैं और धीरे धीरे एक्सपेंड कर रहे हैं। और ये सिर्फ पिछले 2 से 3 सालों के अंदर अचीव किया है। आप खुद सोच के देखिए कि टाटा जैसी कंपनी ने अगर 2-3 सालों में अगर इतना अचीव कर लिया है, आने वाले 10 साल में तो ये मार्केट लीडर होंगे। मैं सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहा, मैं ग्लोबल लेवल पे बात कर रहा हूं। आपको कैसा लगेगा कि made in India car, India में बनी हुई कार बाहर के लोग दूसरे देशों के चला रहे हैं, अमेरिका यूरोप के लोग Tesla छोड़कर टाटा की कार चला रहे हैं, कैसा लगेगा ये? ऐसी कुछ कहानी यहाँ पे चल रही है। और तो और यहाँ पे देखा जाए तो उन्होंने चार्जिंग infrastructure को इंडिया में बहुत अच्छे तरीके से सेटअप कर दो, बहुत तेजी तरीके से ये चीज़ फैल रही है। इसके साथ ही यहाँ पे टाटा एलेक्सा एक कंपनी है जो यहाँ पे देखा जाए तो इनके लिए सॉफ्टवेयर वगैरह बनाती है। यहाँ पे देखा जाए तो टाटा स्टील से जिसकी गाड़ियों का जो यूज होता है वो उनकी कार बनाने के अंदर किया जाता है। ये कुछ चीजें उन्होंने यहाँ पे इंप्लीमेंट करी है। अब देखा जाए तो टाटा ने शुरुआत तो काफी अच्छी करी, लेकिन फ्यूचर का क्या? उन फ्यूचर की जो झलक होती है अभी हम रिसेंटली अप्रैल के महीने में देख चुके हैं। मतलब पहली जनरेशन की टाटा की जो Electric Vehicles थे वो ऐसे थे कि पेट्रोल गाड़ी ले रहे हैं, उसके अंदर बैटरी लगा रहे हैं, मोटर लगा रहे हैं और उसको प्रेजेंट कर रहे हैं कि हाँ ये हमारी ईवी है, ये आप लीजिए, क्योंकि इसे बना पाना, मैन्युफैक्चर करना बहुत ही आसान है। लेकिन इसके साथ सेकंड जनरेशन ये है कि जो कि होगी उनकी टाटा कर्व। वहां पे वो क्या कि एक ऐसी गाड़ी बना रहे हैं जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल फर्स्ट होगी, इलेक्ट्रिक व्हीकल को दिमाग में रख के बनाई जाएगी, लेकिन बाद में उस गाड़ी का एक पेट्रोल और डीजल वाला वर्जन भी निकाला जाएगा। ये चीज टाटा कर्व के साथ ये लोग कर रहे हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक पे उनका काफी ज्यादा फोकस है। और उसके बाद जो थर्ड जनरेशन आने वाली कुछ ही सालों में, जिसके अंदर क्लेम किया गया 500 किलोमीटर के ऊपर की भी रेंज होगी और ये ट्रू इलेक्ट्रिक व्हीकल होगी जिसका सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल ही बनाया जाएगा, कोई यहाँ पे पेट्रोल आइस व्हीकल कुछ भी बनाया नहीं जाएगा। ये चीज देखा जाए तो जो उनकी Avinya है ये यहाँ पे आने वाली। कॉन्सेप्ट कार देखने सुनने में काफी ज्यादा फ्यूचरिस्टिक लगती है, बोलते हैं कि वॉइस कमांड से चलेगा, कोई डिस्प्लेस भी देखने को नहीं मिलेंगे, ऐसी काफी सारी चीजों पे लोग काम कर रहे हैं। तो देखा है तो टाटा ने अपनी सारी चीजें लगा के एक काफी इंपॉसिबल टास्क को यहाँ पे अचीव कर दिया, जहां पे काफी बड़ी कंपनीज हुंडई मारुति भी नहीं आके आ पाए, वो चीज यहाँ पे कर ली। और ये देख के लगता है कि आखिर मेड इन India कार जो India के लिए बनाई गई है वो चीज यहाँ पे सही है और प्राइसिंग के हिसाब से लोग सही काम कर रहे हैं। खैर ये चीज यहाँ पे सही है, उन्होंने मार्केट कर लिया। लेकिन आप लोग ये सोच सकते हो कि आखिर टाटा ने ऐसा किया कैसे? मतलब खुद Tesla जैसी कंपनी को 20 साल लग गए एक अच्छी मार्केट में पोजीशन बनाने के लिए, लेकिन टाटा ने सिर्फ 2 से 4 सालों के अंदर ये चीज अचीव कर ली जो यहाँ पे मारुति हुंडई भी अचीव नहीं कर पाए। वेल, इसके आंसर बहुत इंटरेस्टिंग है और इसका जो सारा क्रेडिट है ना वो मिस्टर Ratan Tata को जाता है। 2008 में Ratan Tata ने एक बहुत ही समझदारी भरा फैसला लिया था जिसका परिणाम Tata Motors आज देख रहा है। वो ये था कि Tata Motors के ग्रुप में लैंड रोवर और जैगुआर को लाना। उस समय फोर्ड कंपनी की हालत खराब थी और फोर्ड कंपनी से ढाई बिलियन डॉलर में उन्होंने लैंड रोवर और जैगुआर को ले लिया। उस समय लैंड रोवर जैगुआर की स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन ब्रांड प्रेजेंस थी और उन्हें मालूम था कि लैंड रोवर जैगुआर को लेके ये उसके अंदर अगर अच्छे प्रोडक्ट्स निकाले तो सक्सेसफुल हो सकते हैं। लेकिन पीछे का असली हथियार तो Tata Motors के पास कुछ और था। वो यहाँ पे ये था कि Tata Motors ये चाहती थी कि लैंड रोवर जो कि दुनिया की सबसे बेस्ट एसयूवी कार बनाती है, वैसा ही कुछ यहाँ पे Tata Motors की कारों के अंदर भी किया जाए, क्योंकि उस जमाने में टाटा मोटर कार अनरिलायबल होती थी, इंजन वाइब्रेट करता था, मजबूत नहीं होती थी, डिजाइन स्टाइलिश नहीं होता था और मारुति हुंडई से बहुत ज्यादा पीछे होती थी। ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते थे और इसलिए लैंड रोवर को एक्वायर किया। लैंड रोवर के जो इंजीनियर्स थे वो टाटा मोटर ग्रुप के अंदर लाए गए और उनका जो टेक्निकल नो how था कि गाड़ी कैसे बनाते अच्छी गाड़ी, वो सब लेके आओ और उसके बाद देखो कि आप एक अच्छी गाड़ी कैसे बना सकते हो। और आप खुद देख सकते हैं अगर आपने 4-5 सालों में टाटा की कारें देखी होंगी तो बहुत ही ज्यादा रिलायबल है। इवन टाटा की कारों के बारे में तो एक कहा जाता है कि one of the most safest car है। सेफेस्ट कार सिर्फ India में नहीं, ग्लोबल लेवल पे सेफेस्ट कार बना रहे हैं। यहां तक कि टाटा की जो महंगी गाड़ी आती है हैरियर, उसका प्लेटफॉर्म और लैंड रोवर का प्लेटफॉर्म भी सेम उन्होंने रखा है। यानी कि बाहर के लोगों से वो लोग डिजाइन करवा रहे हैं India के लिए कार और India की कारों को और ज्यादा बेटर कर रहे हैं। यानी कि लैंड रोवर का मजा, लैंड रोवर की टेक्नोलॉजी, वैसा एक्सपीरियंस अगर आपको चाहिए बहुत ही सस्ते रेट में, यहाँ पे टाटा है। और ये सारी चीजें एक्सपीरियंस करते करते उन्होंने Tata Motors के अंदर काफी अच्छी चीजें कर दी। ये देखा है तो काफी अच्छा प्लान उन्होंने यहाँ पे किया, एक काफी अच्छी चीज यहाँ पे उन्होंने डेवलप करी है। और देख के ऐसा लगता है कि अगर इसी तरीके से चलता रहा तो India में जो इलेक्ट्रिक गाड़ी है ना बहुत ही जल्दी देखने को मिलेंगी। वेल देखा तो ऑलरेडी मेजोरिटी मार्केट में जो फोर व्हीलर Electric Vehicles है, लेकिन मेरा एक प्रेडिक्शन रहता है कि हो सकता है कि 2030 तक ये नंबर 1 बन जाए, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में फर्स्ट मूवर एडवांटेज लेना उनके लिए काफी अच्छा सौदा हुआ है यहाँ पे। और क्या पता टाटा के आने के बाद हमें India में Tesla जैसी गाड़ी की जरूरत ही ना पड़े, क्योंकि India के पास जब खुद की टाटा कार होगी तो बाहर की Tesla करके क्या जरूरत। आप लोग इस बारे में क्या सोचते हो, क्या ओपिनियन है आप लोग का इस बारे में, ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.